कर रुब सॉदेंट्स के आपका सवागहत है अपने पेल्टी चाल लाए था संदिकेजा है और positive health जो है, वो writer है उसके सुभाया दता, तो writer ने अपनो positive health ने, जो भी अपने दो पार्ट अपने पहने पड़े हैं, उसमें positive health की definition, developing or developed countries है, महाँ पे positive health का अजिस्टें क्यों नहीं है, इसका कारण पड़ाना, उसके बाद में, जो developing countries है, महाँ पे mental health तो अच्छी है, लेक अपने पैसे को वेस्ट करते हैं, डोक्टों के पीछे, अपनी जो homemade medicine होती है, उसका यूज नहीं करते हैं, तो यह writer पैते हैं, कि हमें देखा देखी करके, अपने पैसों का, उपनी money को वेस्ट ही कर रहा है, उसके बार में आगे जो आपने पढ़ेंगे, इसमें तो writer आप करते हैं, कि positive health को अचीव करने के लिए हमारी diet में हम किस तरीके से improvement कर सकते हैं, और किस तरीके से राइटरों बताते हैं, कि जो animals होते हैं, वह भी अपनी diet को बना करते हैं, उनकी एफिक्स राइट होती है, वह जितना हमको उपने सेजिर को जरूरत होता है, उतना ही काते है लेकिन हम लोग के बते हैं, तो गोरी राइटर कहते हैं, कि हम लोग तुस्टी कहीं माता ही है, स्टोथी कोई मंदर से होती है, जो अपनी बच्छों को देखती है, वार-वार बुका रहेगा, बुका तो नहीं रहिया, इसकी वज़र से उसको बार-बार खिलाने की को सिच हैं कि developing countries में mental health को अच्छी ही है, यदि हम आपने डाइट को अपनी नुट्रेस पर इस्टेस को बढ़ा करते हैं, तो अपना जो physical state, आपनी physical health को भी अच्छी बन जाएगी, और किस तरुक्री से developing countries में क्या उसमता है, अपने एंवर्मेंट का साथ में निहान अपने निहान पढ़ेखे अपन शुरू करते हैं अपना chapter. रिलाइंग सिंप्ली ओन मॉडर्ण ड्रक्स विचार ओफन वेरी एक्सपेंसिव और रिमेंबर मॉस्ट ड्रक्स हैव साइट इफेक्ट्स विच कैन बी मॉर डेंजरस देंडर डिजीज इटसेल अब इसके अंदर जो राइटर है वो कहना चाहरे हैं कि इंस्टिट ओव वेस हैं of more medical facilities कि हमारी जो खाते समगरी हैं यह हमारी जो medical से जुड़ी भी जितने भी सुविदाएं हैं उन सुविदाओं के संसादनों जो मेहतोफुन संसादन हैं उन संसादनों को वेस्ट करने के बजाए it might be better यह ज्यादा अच्छा होगा to use our knowledge and basic common sense हमारे ग्यान का और हमारे जो सामाने जो common sense की बाते होती हैं जो हम अपने बड़े भुजरुक से सीखते हैं in effort to maintain healthy bodies and minds यह नि हम अपने knowledge का हमारे basic common sense का यूज करें किस में हमारे health को maintain करने में और हमारे mind को maintain करने में हमें उनका यूज करना चाहिए किस की बजाए हमारी जो medical facilities हमारी जो पास है उन सु दारण के तोर पर learning the value of good nutrition for health हमें उन value को सीखना चाहिए उन value को सीखना है जो हमारे health के लिए nutrition है हमारे health के लिए positive है उन values को सीखो and teaching this to the children और वही चीजे नी हमारे स्वास्ते के लिए कौन-कौन सी चीजे अच्छी है खान पान अच्छा है कौन-कौन सी हमारे लिए बाते उनको सीखने के उनको हमें सीखने चाहिए और साथ हमें वो सारी चीजे बच्चों को भी सिखाने चाहिए बच्चों को हमें बताना चाहिए कि हमें अपने हल्थ के लिए हमें ये खाना सही रहता है ये खाना हमारे हल्थ के लिए सही नहीं है And we should use our indigenous, indigenous का मतलब होता है देशी, देशी हमारे जो बड़े भूजर्ग हमें दवायां बता के जाते हैं, हमारे घरेलू जो दवायां होती हैं, उनका हमें यूज करना चाहिए, simple home remedies, जो हमारे simple home remedies हैं, हमारे घर में किये जाने वाले जो उपचार हैं, उनका हमें यूज करना to solve simple health problem, जो साम्माने हमारे health problem होती हैं, साधरन सी जिसे पेटदर्द की दिक्कत है, सरदर्द की दिक्कत है, या कोई गेस्टिंग की दिक्कत हो जाती है, तो इन सब चीजों का इलाज करने के लिए, हमें medical सुवजाओं के उप्यों करने के बजाए, हमें घरेलू ज्यादा डिपेंड रहने की बजाए, हमें हमारे घरेलू उपचार पर ज्यादा डिपेंड रहना चाहिए, which are very often expensive, और ये जो modern drugs हैं वो ज्यादा expensive भी होती हैं, वो ज्यादा खर्चिली होती हैं, and remember most drugs have side effects, और लेकिन साथ में खर्चिली होने के साथ साथ हमें ये भी effect हो सकते हैं, तो इसमें जो राइटर वो कहने चाहिए हैं, कि modern drugs के उपर, आधनिक दवाईयों के उपर, ज्यादा सी ज्यादा medical दवाईयों के उपर, depend रहने की बजाए, हमें क्या करना चाहिए, हमारे जो घरेलू उपचार हैं, हमारे जो घरेलू दवाईया हैं, उनका हम सिंपल बिमारी के लिए, इलाज के लिए काम में लेना चाहिए, और हमारा जो हेल्थ है, यह हम अपने बोड़ी को कैसे मैंटन कर सकता हैं, वो चीज़े हमें पता होने चाहिए, साथ हमें बच्चों को भी बतानी चाहिए, अब जिसे राइटर ना है, वो एक्जामपल देते बताते हैं, कि जो जानवर होते हैं, जो अनिमल्स होते हैं, पशु जो होते हैं हमारे, आर नोट इंफ्लियंस्ट, वो प्रभावित नहीं होते हैं, बाइटर केमपेण, मीडिया के द्वारा, जो मीडिया केमपेण का मतलब होता है, आंदोलन चलाना, यह कोई भी उनकी द्वारा कारेकरम किया जाता है, तो हमारे जैस प्रकार हम टीवी में देखते हैं, तो टी अपना सवय विवेक, अपनी सूजबूच का वो यूज करते हैं, वो इसी पर विश्वास करते हैं, नेचर हैस गिवन इच अनिमल दा पावर टू मोनिटर इस अन बोडी, मोनिटर यह अपने कंट्रोल में करना, जो प्रकरती है उसने प्रते एक अनिमल को, जो प्रकरती प जैसे एक एक जामपल की तोर पर, साल्ट इस अन एसेंशियल एलिमेंट रिक्वाइड बाई ओल अनिमल्स, वाइल अनिमल्स इन दा फोरेस्ट लाइक राइनासर्स, एलिफेंट और दियर, ट्राइटू फाइंड ए प्लेस वेर साल्ट इस प्रजेंट इन दा सोयल, अब इ जरूरी होता है, साट सब के लिए जरूरी है, तो वाइल अनिमल्स इन दा फोरेस्ट, जंगल में जो जंगले जानवर होते हैं, जैसे राइनासर्स, राइनासर्स का मल होता है, गेंडे, एलिफेंट और डियर, ट्राइटू फाइंड ए प्लेस, वो लोग क्या करते हैं, ए एक ऐसी जगहे ढूणने की कोशिश करते हैं, वेहर साट is present in the soil, जहां पे मिट्टी के अंदर, soil के अंदर नमक है, वो विद्यवान रहता है, तो वो उस जगहे पे जाने की कोशिश करते हैं, जिस प्रकार नमक सब के लिए जरूरी है, तो एनिमल्स के लिए भी जरूरी है तो एनिमल्स अपना नमक ढूणने के लिए कहा जाते हैं, वो इस प्रकार की मिट्टी के तलाश करते हैं, जिसमें नमक रहता है, वो लगातार उस मिट्टी में से, उतनी अमाउंट में नमक को चारते हैं, जितना की उनकी बोडी को आफशेक्ता रहती है, उतना नमक को उस वो खाना काते हैं and never suffer from obesity, obesity means होता है मोटापा और इस प्रकार वो कभी भी मोटापे से सफर नहीं करते हैं, मोटापे से कभी भी पीडित नहीं रहते हैं as we human often do, जैसा कि हम मानव प्राय करते हैं, यह हम लोग यह दिन देखते हैं कि हमें खाना कितना खाना चाहिए, किस हिसाब से खाना चाहिए, nutrition खाना है कि नहीं है हम लोग उससे भी ज्यादा diet ले लेते हैं बलकि जो animals होते हैं वो अपने शरीर के according यह जितना उनके शरीर को requirement है उतना ही वो खाना काते हैं और इस प्रकार वो कभी भी obesity से सफर नहीं होते हैं, यह एक तो अपने सूजबूत से monitor करते हैं, क्योंकि वो नमक की मातरा ले लेते हैं मिट्टी से और उस मिट्टी तक की तलास करते हैं जहां नमक रहता है और साथ इसाथ जितना उनके एक शरीर को खाने के आवशिक्ता होती है उतना ही वो खाना खाते हैं, All carnivors, animals eat grass whenever they have diarrhea, All carnivors, Carnivors means हो गया मासाहरी जानवर, अब यह मास खाने वाले जानवर होते हैं लेकिन यह जो carnivors, animals होते हैं वो भी कभी-कभी घास खाते हैं, कब खाते हैं, देट कि दिककत होती है उनको भी मीट की बजाएग किसको प्राएरिटी देपने घस कहाने जार से उनके साथ उपचार किसे करते हैं घसे अगिएर्ट ओर समया हैं डू टू इन डाइजेस्ट जो कुछ भी उन्होंने खाया है इस चीज का इलाद वो जो चाइनिवर्स गार्ट करते हैं वो घास खाकर के और ये नॉर्मली इनेज़ टू मैंटेन गुड फीजिकल हैल्थ और इस प्रकार जो कार्निवर्स ऐनिमल होते हैं वो अपने अच्छी करते हैं और इस परकार वो एक good physical health को maintain कर लेते हैं अब देखो eating behavior अब eating के बारे में राइटर कहते हैं कि हमें eating का behavior हमारा कैसा है नहीं हम जो human beings होते हैं उनके खाने का तरीका किस तरीका से होता है तो जो राइटर कहते हैं कि we human beings seem to have lost the ability to monitor our own bodies in order to maintain health तो हम जो human beings हैं seem to have lost the ability to monitor our own bodies ऐसा लगता है कि हम human beings को जब देखते हैं तो उन्होंने अपनी bodies को control करने की जो ability है उसको खो दिया है in order to maintain health, health को बनाये रखने के चकर में we refuse to understand our own body signals and tend instead to follow the advice of doctors or the media अब यहां भी जो राइटर हो कहते हैं कि हम refuse करते हैं हम मणा कर दे अन्हारी बोडी के signal को बोडी हमें क्या संकेत देना चीजाए इन्हारा पेड कितना खाना मांग रहा है कप मांगता है हमारे Пेड के लिए लिए bowling SHरीर के लिए हमारी physical health के लिए कौन सा खाना सही है तो ये signal जब हमारे सरीर के द्वारा दिया जाता है तो हम उस signal को क्या करते थे हैं इग्नोर करते हैं और किसकी तरब हमारा tend हो जाता है tend का मनलता है रुख होना या प्रवर्थी होना हमारा किसकी तरब हो जाता है to follow the advice of doctors or the media हमारे doctor और media के द्वारा जो भी हमें कही जाता है हम उन बातों की तरफ follow करना सुरू कर देते हैं sometimes over jealous parents कभी-कभी तो जो over jealous person होते है over jealous person का मनलता है ज्यादा उत्साही जो parents होते हैं जो अपने बच्चों को लेकर के ज्यादा care दिखाने वाले जो parents होते हैं forced infants infants में होता है छोटे बच्चे जो होते हैं जिनको खाने का पता नहीं रहता है तो वो अपने शीशु को इस बात के लिए force करते हैं and small children और जो 4-5 साल के बच्चे होते हैं उनको force करते हैं to eat खाने के लिए because it is feeding time क्योंकि यह उनके खाने का समय है बच्चे को चाहिए भूख लगी हो या नहीं लगी हो उससे उनको मतलब लिए लेकिन जो over-gealist person होते हैं जो ज़्यादा उत्सा ही parents होते हैं जो अपने बच्चों को लेकर के ज्यादा careful दिखाते हैं तो वो उनके बच्चे का खाने का time हो गया है इसके according लेकर उनको खाना किलाते हैं बल्कि इसीज का ध्याने देखते हैं कि बच्चे को भूख है या नहीं है not because they are angry वो बुक के ही कारण नहीं देखते बल्कि उनके खाने का time हो रही है इसलिए उनको खिलाते हैं और children may be feed more than their body's demand और इस तरीके से जो बच्चे हैं वो उनकी body जितने खाने का demand करती है उससे ज़्यादा वो खाना खा लेते हैं और need because some books dictates how much food a baby requires और need because some books dictates और कुछ ऐसे भी होते हैं कि कुछ जो हमारी book होती है वो dictates करती है कुछ हमारी books बताती है कि एक baby को कितने खाने की require होती है तो इस तरीके से वो अपने बच्चे को उन books के according चलते हैं और उनके खाने का time हो गया इसके according उनको खाला किराते हैं जिसकी वज़ा से वो उनके बच्चे के जो body है वो demand करना बंद कर देती है As a result, children may grow up ignoring important body signals और इसका result यह होता है कि जैसे जैसे बच्चे बड़े होते हैं वो अपने body signal को ignore कर जाते हैं नहीं उनके body कितना खाने को requirement है उनकी body कितने खाने तक signal देती है इस खाने इस signal को वो ignore कर देते हैं until finally these signals become weak and fail to और आखिर में क्या होता है यह जो signal होते हैं वो कमजोर बन जाते हैं और fail हो जाते हैं fail to stimulate normally stimulate कमल होता है उद्धीपन देना जैसे stimulate means उद्धीपन देता है कुछ एस तंत्रिकाही होता है जो बताती है कि हमें इतना खाना-ा-ा-ा है िनकी body करना इस Bigxis को नितना खाना-ा-ा है कि हमें एक tbsp stimulate करती है हमें सिरीर में उद्धीपन पैदा करती है कि हमें इतना घाना-ा-ा है लेकिन इती बच्चे को ओवर खिलाया जाता है बच्चे को time के according या कुछ books के according इती बच्चे को parents खिलाते हैं तो उनकी जो दीरे दीरे जैसे बच्चे बड़े होते हैं तो उनकी body was signal देना बंद कर देती है बच्चों को उद्धीपन देना बंद कर देती है people then either eat far too much or too little और ऐसे लोग क्या करते हैं आजकल से बदाया है कि या तो लोग बहुत ज़्यादा खाते हैं या फिर too little या फिर बहुत कम खाते हैं as in the case of some young figure conscious girls जैसा कि आजकल के case में होता है कि कुछ जो लड़किया होती है अपने figure के परती ज्यादा सचेत रहती है अपने शरीर के परती ज्यादा सचेत रहती हैं तो अपने figure को बनाये रखने के लिए वो एक्दम से खाना बंद कम कर देती हैं या फिर जो लोग होते हैं जितना amount उनकी body को required है जितना amount उनकी body में खाने का जाना चाहिए तो उसको वो फैल होजाए जाए नी या तो बहुत ज्यादा खाएंगे जिसकी वज़य से जितना amount है उससे जयादा खालेते हैं तो फैल हो जाते हैं यह फिर ऐसा होता है कि जो जासे रड़किया होती है वो अपने फिगर को लेकर conscious रहती हैं तो वो कम खाना सुरू कर देती हैं तो जितना हमारे सरीर को रिक्वायर होता है उतना खाना सरीर में पहुंच नहीं पाता है जिसकी वज़े से फिजिकल हेल्थ बन नहीं पाती है हावेवर इफ वी चेंज आवर अटिटूट और लेन तो ट्रस आवर ओन बोड़ी सिग्नल और हमारे खुद के जो बोड़ी सिग्नल है उन पे विश्वास करना सुरू कर देते हैं फ्रॉम दा बिग्निंग सुरू से यह नहीं सुरू से यह बच्चे को इस तरीके का बनाते हैं कि जितना उनकी बोड़ी को रिक्वायर है उतना ही उनको खेलाया जाता है तो इस प्रकार जो यह परिग्राफ अपने आज में पड़े हैं उसमें जो राइटर ही कहना चाते हैं कि किस प्रकार एनिमल्स होते हैं प्रकार्टी की द्वारा एनिमल्स को कुछ औनको पाउंड कर दे आता है तो वो प्रकृति के according ही चलते हैं, लेकिन हम जो human being है, या तो overeat कर लेते हैं, बहुत ज़्यदा खा लेते हैं, या फिर अपने सरीर को लेकर की ज़्यदा conscious हो ज़ते हैं, जिसकी वज़ा से हम खाना काते हैं, तो जो हमारे सरीर को required रहते हैं, जितने खाने की हम वो खाना हमार की good health को enjoy हम कर सकते हैं, अब इसके आगे जो paragraph होंगे, वो हम next video में पढ़ेंगे, thank you